Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 10.5 से क्वेश्चन नंबर 7 करेंगे। If diagonals of a cyclic quadrilateral are diameters of the circle through the vertices of the quadrilateral, prove that it is a rectangle. Question में आपको एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल दिया हुआ है। साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल वो क्वाड्रिलेटरल होता है जो किसी सर्कल के अंदर बनता है और उसके चारों वर्टिसेस जो है ना सर्कल पे टच होते हैं। ऐसे क्वाड्रिलेटरल को साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल बोला जाता है। अब इसके जो डायगोनल्स है ना साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल के, ये सर्कल के डायमीटर्स ही हैं, इनकी वर्टिसेस से ये डायमीटर्स बने हुए हैं। आपको ये प्रूफ करना है कि ये साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल एक रेक्टेंगल है। तो रेक्टेंगल प्रूफ करने के लिए सिर्फ दो चीज़ों की आपको ज़रूरत पड़ेगी इसके अंदर। एक तो डायगोनल्स अगर बराबर हैं और वो आपस में बाइसेक्ट करते हैं, अगर ये दो चीज़ें हम प्रूफ कर देते हैं तो फिर ए बी सी डी ये जो साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है ये रेक्टेंगल प्रूफ हो जाएगा। तो जो रेक्टेंगल की प्रॉपर्टीज होती है ना, उसके जो डायगोनल्स होते हैं वो बराबर होते हैं और वो बाइसेक्ट भी करते हैं ईच अदर को, दे बाइसेक्ट ईच अदर। अगर ये दो चीज़ें हम यहाँ पे शो कर देते हैं तो फिर ये A B C D cyclic quadrilateral rectangle proof हो जाएगा। चलिए शुरू करते हैं इसमें। देखिए ए सी और बी डी ये दोनों के दोनों इस ए बी सी डी के डायगोनल्स हैं और ये बराबर हैं। बराबर इसलिए हैं क्योंकि ये डायमीटर्स भी हैं सर्कल के, तो ये डायमीटर्स ही है ना, ऐसा बुक में लिखा हुआ है कि जो डायमीटर्स हैं वर्टिसेस से जो डायमीटर्स हैं वही इस क्वाड्रिलेटरल के डायगोनल्स भी हैं। तो A C is equal to B D, reason में लिखेंगे डायमीटर ऑफ सेम सर्कल। इसे मैं रिजल्ट नंबर वन रखूंगा। यहां मेरी ये चीज प्रूफ हो गई कि जो डायगोनल्स है वो बराबर है। अब मैं लिख सकता हूं ओ ए, ओ सी, ओ बी और ओ डी, ये चारों की चारों ये आपस में बराबर होंगी। ओ ए बराबर ओ बी बराबर ओ सी बराबर ओ डी, ये चारों लाइन सेगमेंट्स आपस में बराबर होंगी क्योंकि ये सेंटर से सर्कल के यहां तक ये इसका रेडियस है। तो ये सारे के सारे जो हैं ये radii of the same circle, एक ही सर्कल के रेडियस हैं तो ये आपस में बराबर होंगे। अब मैं एक एक को उठाता हूं, मैं डायगोनल एसी पे देखता हूं कौन से दो पार्ट हैं, एओ और ओसी, ये आपस में बराबर होंगे। तो ओ ए बराबर ओ सी, और ये दोनों के दोनों किसके हाफ हैं, ए सी के, तो इन्हें मैं ए सी का हाफ लिख सकता हूं। इसी तरह से ओ बी और ओ डी आपस में बराबर होंगे, O B is equal to O D, और ये दोनों किसके हाफ हैं? ये दोनों बी डी के हाफ हैं, हाफ ऑफ बी डी। इन दोनों रिजल्ट को मैं कॉमनली नंबर टू रख देता हूं। अब फर्स्ट रिजल्ट में आपने देखा कि इसके जो डायगनल्स हैं वो बराबर हो गए हैं यहाँ पे, और सेकंड में जो डायगनल्स हैं वो बाइसेक्ट भी कर रहे हैं एक दूसरे को, तो दोनों की दोनों कंडीशंस पूरी हो गई हैं। तो फ्रॉम वन एंड टू हमें रिजल्ट मिला है diagonals are equal and bisect each other, therefore ABCD is a rectangle. क्योंकि डायगोनल्स बराबर भी हैं और बाइसेक्ट भी कर रहे हैं एक दूसरे को, इसलिए ये जो साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल इसके अंदर बना हुआ है ABCD, ये एक रेक्टेंगल है। क्वेश्चन खत्म। तो इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय।